हेलो दोस्तों, मैं अक्षता, आपकी एजुकेटर, आप सभी का स्वागत करती हूँ ग्लोबल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर। So friends, global online platform ने NTA UGC NET paper one preparation के लिए एक सीरीज स्टार्ट की है। उसके अंदर data interpretation की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की जो सीरीज़ है मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, जिसके अंदर मैं आपके साथ Smart Tricks और tips शेयर करूँगी, सो सो that आप Exam के अंदर data interpretation का जो डर है वो हट जाएगा और आप Exam के अंदर अच्छे माइंडसेट के साथ data interpretation के पूरे क्वेश्चन 100% श्योरिटी के साथ सॉल्व करेंगे। उसी के साथ साथ आपका सिलेक्शन भी पक्का हो जाएगा। पेपर वन preparation के लिए रिवीजन क्रैश कोर्स हम आपके लिए लेकर आए हैं, जिसके अंदर Exam पैटर्न और डिफ़िकल्टी लेवल को ध्यान रखते हुए ये रिवीजन क्रैश कोर्स जो है बनाया गया है। और हाईलाइटिंग फीचर्स क्या है इस कोर्स के, it means that daily live lectures provide किए जाएँगे Hindi as well as English language के अंदर। आपको फुल सिलेबस नोट्स प्रोवाइड किए जाएँगे और वो नोट्स इस तरीके से है कि जो आप आपके मोबाइल फ़ोन से भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसी के साथ साथ sixty plus mock test provide किए जाएँगे और two thousand plus M C Q question bank, जिसके अंदर आपको most repeated, expected and, uh, exam relevant questions दिखेंगे। उसी के साथ साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी अलॉन्ग विद द ट्रिक्स आपको छुड़ाने को मिलेंगे। ये ऑफर ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मे तक की थी, उसके बाद ये ऑफर दो दिन के लिए वैलिड कर चुकी है। तो आज का एक लास्ट डे है जो आप ये ऑफर को एक्सेस कर सकते हो। Fees is nine ninety nine rupees for this revision crash course. अगर आपको ज्वाइन करना है तो व्हाट्सएप नंबर के ऊपर कॉन्टैक्ट करके आप कोर्स को एनरोल कीजिएगा। उसी के साथ साथ ग्लोबल ऑनलाइन एप्लीकेशन के द्वारा आप फ्री कोर्सेज को भी एक्सेस कर सकते हो। एप्लीकेशन इंस्टॉल कीजिए, बाद में स्टोर आइकन के ऊपर क्लिक करना है। माई कोर्सेज पेज के अंदर सर्च टैब में आपको ugc net 2023 टाइप करने के बाद कोर्स जो है डिस्प्ले हो जाएगा। कोर्स ओपन करने के बाद आपको इस टाइप का ओवरव्यू मिलेगा और कंटेंट में जाने के बाद free demo videos in English as well as Hindi language आपको प्रोवाइड किए जाएँगे और यूनिट वाइज जो है सिलेबस को एनालाइज किया गया है वो भी आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। विदाउट एनी फर्दर ड्यू आज के लेक्चर को स्टार्ट करते हैं, जहाँ पे हम फिर से table chart को ले, लेके एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। अभी यहाँ पे मैंने हर बारी आपको यही चीज़ बताई है, जब कभी आप क्वेश्चन पेपर हाथ में लेते हैं, स्पेशली data interpretation का अगर कोई, कोई क्वेश्चन आपके सामने आ रहा हो, तो फर्स्ट थिंग जो आपको यहाँ पे करनी है that is table या फिर जो कुछ भी data interpretation का डेटा दे रखा है उन्होंने किसी भी फॉर्मेट में, इधर इट में भी पाई चार्ट, लाइन ग्राफ या फिर table chart, वो आपको अच्छे से देखना है, अच्छे से समझना है, ठीक है। अभी यहाँ पे क्वेश्चन क्या दे दिया है वो हम पढ़ेंगे एक बारी। The table below embodies data on the number of students who appeared and passed in the competitive examination for four different zones K, L, M and N during year 2014 to 2019. पहले तो क्वेश्चन अच्छे से समझ लेते हैं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है सर?
के जोन है, एल जोन, एम और एन, ऐसे चार जोन्स है, समझ लेना चार डिस्ट्रिक्ट्स है या फिर चार डिफरेंट स्टेट्स है, ठीक है। के स्टेट, एल स्टेट, एम और एन स्टेट, ये चार राज्यों में से 2014 से लेके 2019 तक कितने बच्चे Exam में अपीयर हुए हैं, कितने बच्चे Exam में पास हुए हैं, उसको लेके यहाँ पे इन्होंने डेटा दे रखा है। 2014 में अगर देखेंगे, 2014 को अगर हम टारगेट करेंगे यहाँ पे, तो के स्टेट के अंदर, के राज्य के अंदर अपीयर्ड बच्चे कितने हैं सर? 782 अपीयर्ड है। पास उसमें से कितने हो गए? 360 पास हो गए। सिमिलरली यल स्टेट के अंदर अगर हम देखेंगे ध्यान से,
देखना स्टेट यम के अंदर जो है अपीयर्ड बच्चे थे 720, उसमें से पास हो गए 410। स्टेट एन से अपीयर्ड बच्चे हैं 1020 और पास बच्चे हैं 802 बच्चे, ठीक है। इस तरीके से ये हो गया 2014 का। 2015 का अगर डेटा निकालेंगे, इसके अंदर के स्टेट से अपीयर्ड बच्चे हैं आठ से आठ सौ चार और पास होने वाले कितने हैं 472 बच्चे। उसी के साथ साथ एल स्टेट से 608 और पास हुए वाले बच्चे सिक्स सॉरी थ्री ट्वेंटी फोर। इस तरीके से जो है डेटा को आपको समझना है। डेटा के अंदर हमने क्या चीज़ें समझी है, जब कभी आपको data interpretation का क्वेश्चन आ रहा है, पहली बात तो क्या कीजिएगा, क्वेश्चन को थोड़ा सा सेक्शंस में डिवाइड कीजिएगा, ठीक है। जैसे कि अभी यहाँ पे दे रखा है टेबल बिलो एम्बॉडीज, अब ये समझने की ज़रूरत नहीं एम्बॉडीज माने क्या, एम्बॉडीज द डेटा मतलब contain the data on the number of students, मतलब इसके अंदर नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है जो कि Exam में अपीयर हुए हैं और उसी के साथ साथ पास हुए वाले बच्चों को भी यहाँ पे दे रखा है और चार डिफरेंट जोन्स में दे रखा है के, एल, एम और एन। कितने साल तक का डेटा है, 2014 से लेके 2019 तक का ये डेटा है। इस तरीके से क्वेश्चन को हमने पार्ट्स में डिवाइड किया और क्वेश्चन को अच्छे से समझा, ठीक है। अभी क्वेश्चन नंबर 1 देखना, what is the difference between total number of students who have appeared in the exam and the total number of students who have passed in the exam from zone K in all 6 year taken together. Question अभी अच्छे से समझेंगे। क्वेश्चन को क्या बोला है उन्होंने कि डिफरेंस पूछा है, किस चीज, किस चीज़ का डिफरेंस, डिफरेंस बिटवीन, क्वेश्चन को डिवाइड कीजिएगा, डिफरेंस बिटवीन किस चीज़ का difference, total number of students who have appeared, ये एक डिवीजन कर देना क्वेश्चन का, और दूसरा पार्ट देखना, and the total number of students who have passed in the exam from zone K, पूरे 6 साल के अंदर। क्वेश्चन क्या है, आपको डिफरेंस निकालना है, किस चीज़ का डिफरेंस, स्टेट के के अंदर, जोन के के अंदर कितने बच्चे, कितने बच्चे अपीयर हुए, हुए हैं, appeared, total appeared minus total passed. उन्होंने कुछ और डेटा दे रखा है, किसी पर्टिकुलर साल का उन्होंने मेंशन किया है नहीं, इट मीन्स पूरे साल के अपीयर्ड बच्चे का समेशन लेंगे हम, उसमें से
पास बच्चों को हम क्या करेंगे, माइनस कर देंगे ताकि हमें डिफरेंस मिल जाएगा। आई होप क्वेश्चन समझा है, आई होप क्वेश्चन समझा है। डिफरेंस किस चीज़ का डिफरेंस, किस चीज़ का डिफरेंस निकालना है, एक बारी मैं पेन का कलर चेंज कर लेती हूँ, just a minute. Difference state के के अंदर अपीयर हुए वाले जितने भी बच्चे इन सालों में माइनस स्टेट के अंदर जितने भी बच्चे पास हो गए in in this much of year, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, seven eighty two, seven eighty two plus eight zero four, seven twenty plus seven fifty plus eight twenty four plus eight fifty, ये करेंगे, ठीक है। ये जो कुछ भी सम आएगा ये एक साइड रख देंगे और दूसरा क्या करेंगे सर, three sixty plus four seventy two plus four forty eight plus three sixty plus five zero four plus four ninety six, इसका सम निकालेंगे। डिफरेंस निकालना है किसका, अपीयर्ड बच्चे माइनस पास हुए वाले बच्चे, आंसर आ जाएगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, ठीक है। तो इस तरीके से थोड़ा सा हम जो है यहाँ पे कैलकुलेशन कर लेते हैं, ठीक है। आई होप क्वेश्चन समझ आ रहा है। जब कभी मैं फिर से बोल रही हूँ, जब कभी क्वेश्चंस आ रहे हैं इस टाइप के, आपको एक चीज़ करनी है, data interpretation में क्वेश्चन को डिवाइड कीजिएगा, क्वेश्चन को डिवाइड करके क्वेश्चन को समझना है हमें, ठीक है। अभी यहाँ पे जो सम आ रहा है इसका that is four seven three zero, okay. आपको आराम से इसका समेशन लेना है। मैंने तो जल्दी जल्दी में जो है ऑलरेडी करके रखा था इसका समेशन, इसलिए मैं डायरेक्ट ले रही हूँ ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो। यहाँ पे मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपको ट्रिप, tips और tips जो है शेयर करना चाह रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ का समेशन आ रहा है two six four zero, four seven three zero, four seven three zero और यहाँ का समेशन आ रहा है टू सिक्स फोर जीरो। इन दोनों का अगर हम डिफरेंस निकालेंगे हमें आंसर मिल जाएगा, माने four seven three zero minus two six four zero, answer आ जाएगा two zero nine zero, two zero nine zero. The correct answer for the given question is option number D. इस तरीके से moving on to the next question. अभी क्वेश्चन नंबर टू देखना है। क्वेश्चन नंबर टू के अंदर उन्होंने क्या डेटा दे रखा है देखेंगे। What is the average number of students passed in the exam from all the four zones in year 2015। Question को डिवाइड करेंगे फिर से। Average number of students, average निकालना है, किसका average? Number of students passed in the exam, number of students passed in the exam from all the four zone. चारों भी जोन में से 2015 के अंदर, 2015 के अंदर चारों भी जोन को टारगेट करने वाले हैं अब हम। सिर्फ उसके अंदर जितने भी बच्चे पास हुए हैं उसका एवरेज निकालना है। 2015 पहला हिंट, दूसरा हिंट, चारों भी जोन है, चारों भी जोन को टारगेट करना है, उसके अंदर टारगेट करना है पास हुए वाले बच्चों को। पास हुए वाले बच्चे जितने भी हैं उनका एवरेज लेंगे अब हम यहाँ पे, ठीक है। तो एवरेज के लिए हमें फॉर्मूला पता है, sum of observation divided by total number of observation.
Total number of observation, am I right? तो यहाँ पे सम क्या आएगा, सम अभी हम लेंगे 472, नीचे लेती हूँ थोड़ा, 472 प्लस 324 फ्रॉम एल स्टेट, यम स्टेट से पास बच्चे हैं 480 और एन से, एन स्टेट से पास बच्चे हैं 840। इनका लेंगे समेशन डिवाइड बाय 4। 4 क्यों? क्योंकि जो ऑब्जर्वेशन है कितने, 4 है सर, ठीक है। तो यहाँ पे 472 प्लस 324 प्लस 480 प्लस 840 करेंगे तो शायद 12116 आएगा डिवाइडेड बाय 4। अ, एक बारी मैं क्रॉस चेक कर लेती हूँ जी, तो राइट है। 2116 डिवाइड बाय 4 अगर करेंगे तो ये आएगा 5 टू ज़ार और नाइन ज़ार, तो ये आएगा करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर 2। यहाँ पे हमने क्या किया, पहले क्वेश्चन को डिवाइड किया, एवरेज निकालना है, किस चीज़ का एवरेज, पास बच्चों का एवरेज फ्रॉम साल 2015, जितने भी पास बच्चे 2015 से चारों भी जोन से बिलोंग करते हैं उसका एवरेज हमने निकाला। क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं अभी, from which of the following zones the percentage of students who passed out of the total of those who appeared in the examination is a minimum on the year 2019। पहली बात तो सिर्फ 2019 को टारगेट करना है यहाँ पे, क्वेश्चन को थोड़ा फोड़ तोड़ देते हैं, ठीक है। क्वेश्चन को किस तरीके से फोड़ेंगे देखा, देखना अभी, कौन से जोन में से, कौन से जोन में से परसेंटेज निकालना है किस चीज़ का, बच्चों का, who have passed out of the total who have appeared in the examination. एक बात तो हमें पता है, मतलब क्या, फॉर एग्जाम्पल 100 मार्क की एग्जाम है, उसमें से एक बच्चे को गिरे 80 मार्क्स, कितने आए, एक बच्चे को आए 80 मार्क्स। तो हम परसेंटेज किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं, total marks he got upon the total marks of the examination, the marks he got, the marks जिसको, जो जितना मार्क्स उसको आया है divided by total marks of the examination into 100 अगर करेंगे तो हमको परसेंटेज मिलेगा, ये तो पता है, ठीक है। इसका फॉर्मूला अगर नहीं पता तो लिख लेना। फॉर्मूला क्या है सर, फॉर्मूला है कि मार्क्स ऑब्टेन्ड, मार्क्स ऑब्टेन्ड जितने भी मार्क्स मिले हैं डिवाइड बाय टोटल मार्क्स, जितने भी मार्क्स की वो एग्जाम है इंटू 100, ये हमें क्या मिलेगा सर, परसेंटेज मिलेगा। किसका परसेंटेज, उस बच्चे का परसेंटेज मिल जाएगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पे वही करना है हमें। 2019 के अंदर, 2019 के अंदर एक पर्टिकुलर कैंडिडेट को, सॉरी एक पर्टिकुलर, अभी कैंडिडेट तो है नहीं, यहाँ पे जोन्स है, ओके ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है, परसेंटेज निकालना है स्टूडेंट्स का जो कि एग्जाम से पास आउट तो हो गए हैं, ठीक है, who have pass out to the total but who appeared in the examination is minimum. मतलब जितना आपको क्या, क्या पूछा है, माने फॉर एग्जाम्पल, अ, 496 बच्चे 850 बच्चे, अगर ये डेटा देखेंगे के जोन के लिए, के जोन के लिए 850 बच्चे अपीयर हो गए, राइट। क्वेश्चन अच्छे से समझ, समझिएगा, यहाँ पे 850 बच्चे अपीयर हो गए। पास कितने हुए सर? पास हो गए 496 बच्चे पास हो गए। निकालना क्या है, उसका परसेंटेज निकालना है जहाँ पे मिनिमम है। तो हम यूजुअली क्या करते हैं, 496 मतलब जितने भी अपीयर हो गए बच्चे एग्जाम को, divide by total, sorry this is the passed data not appear. 496 माने जितना भी पास हो गया है बच्चा, और डिवाइड बाय 850, 850 माने अपीयर्ड बच्चा इंटू 100 निकालेंगे तो आपको परसेंटेज मिल जाएगा, आपको परसेंटेज मिल जाएगा। आपको इस तरीके से पूरे जोन्स के लिए निकालना है। अभी जोन एल के लिए अगर देखेंगे, मैं एक बार एक एक से निकालूंगी, यहाँ पे देखना अभी के जोन के लिए, के जोन के लिए कितना बच्चा अपीयर हुआ यहाँ पे सर, अपीयर हो गया 850, पास कितना हुआ 496, तो पास बच्चे अपॉन अपीयर बच्चे इंटू 100 परसेंटेज। उसी के साथ साथ एल, एल के अंदर, एल जोन के अंदर 315 बच्चे अपीयर हो गए, डिवाइडेड बाय 600 बच्चे अपीयर गुनीले सॉरी इंटू 100, ठीक है। थोड़ा सा मेरा मराठी बीच बीच में निकल रहा है तो सॉरी फॉर that. तो यहाँ पे के, अ, एम जोन के लिए देखना 464 डिवाइड बाय 740 इंटू 100 परसेंटेज अगर करेंगे तो यहाँ पे परसेंटेज निकालेंगे हम। और यहाँ पे एन जोन के लिए कितना पास हो गया बच्चा, 780 बच्चा पास हो गया है, और कितना बच्चा अपीयर हुआ था 1165 इंटू 100। तो आपको लगेगा मैम ये सब करते बैठना है सच में, क्योंकि हमको मिनिमम परसेंटेज निकालना है, जहाँ से मिनिमम परसेंटेज दिख रहा है आपको वो आंसर हो जाएगा, ठीक है। बट ये सब करते बैठेंगे तो बहुत टाइम चला जाएगा, ये डिवीजन मल्टीप्लिकेशन करते बैठेंगे। तो सिंपल चीज़ क्या करनी है यहाँ पे, आपको मिनिमम डेटा तो निकालना, ये चीज़ तो आपको समझ आ गई, ठीक है। तो थोड़ा सा मैं ये चार्ट को जूम कर देती हूँ। तो यहाँ पे आपको चीज़ क्या करनी है, आपको चीज़ ये ध्यान में रखनी है कि सिंपल अगर हम डिफरेंस लेंगे, डिफरेंस मतलब क्या भी देखना, के जोन के अंदर 850 बच्चा ने अपीयर हुआ था, उसमें से पास हो गया 496, मतलब ये आधे से ज़्यादा है। 850 का आधा, फॉर एग्जांपल 800 का आधा कितना आएगा, 800 का आधा आएगा 400, ठीक है। 50 का आधा कितना आएगा, 50 का आधा आएगा 25, मतलब 850 का आधा 425 है, मतलब ये आधे से ज़्यादा दिख रहा है 496, 850 के आधे से ज़्यादा दिख रहा है, ठीक है। 600 का आधा है 300 सर, 600 का आधा क्या है सर, 600 का आधा है 300, तो यहाँ पे 300 से थोड़ा ज़्यादा दिख रहा है आपको 315, ठीक है, ये भी ठीक है। 740, 740, 740 का आधा कितना आएगा, ये आएगा 370, ये 370 से भी बहुत ज़्यादा है 464। और 1165 का आधा से ज़्यादा मतलब 780 आ रहा है, राइट।
क्योंकि अगर एक रफली डेटा निकालेंगे तो 1165 का आधा कितना है सर? 580 के अराउंड अप्रॉक्सीमेटली, उससे बहुत ज़्यादा है 780। माने ये तो मिनिमम नहीं आएगा सर, ये भी मिनिमम नहीं आएगा क्योंकि आधे से बहुत ज़्यादा है, 370 ही आधा है। बट यहाँ पे क्या दे रखा है? सेवन, अ, फोर सिक्सटी फोर। बट यहाँ पे अगर देखेंगे ये दो, ये दो जोन के अंदर 600 से आधा, 600 का आधा मतलब 300, 300 से थोड़ा सा बड़ा जो है यहाँ पे आपको पास वाले बच्चे दिख रहे हैं। बट यहाँ पे, यहाँ पे अगर देखेंगे तो यहाँ पे जो डेटा है सर 850 का आधा 425 से बहुत ज़्यादा है 496, इसलिए ये भी आंसर नहीं आएगा। आंसर क्या आएगा ये, क्योंकि मिनिमम निकालना था, मैक्सिमम निकालना था तो ये आता था आंसर, बट ये आएगा, अभी आंसर ये आएगा। इसीलिए थोड़ा सा अगर लॉजिकली आप जाएंगे दैट इज एल जोन के अंदर आपको आंसर मिल जाएगा, कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं है। आधे से आधा, आधे से ज़्यादा, या फिर मिनिमम क्वांटिटी निकालनी थी तो आधे से थोड़ा सा ज़्यादा हमने लिया, that is option number L जो है यहाँ पे करेक्ट आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं, what is the ratio of the number of students who are passed from zone K in the year as compare to that in 2018। Question थोड़ा सा एक बारी देख लेते हैं, शायद कुछ गलत लग रहा है मुझे। Ratio of, just a minute, ratio of number of students who have passed from zone K in the year compared to that in 2018। कुछ तो गलत है यहाँ पे, मैं एक बारी क्वेश्चन जो है देख लेती हूँ, जस्ट अ मिनट, मुझे थोड़ा सा टाइम देना है, ठीक है। सो क्वेश्चन यहाँ पे थोड़ा सा रॉन्ग जा रहा है, क्वेश्चन के अंदर डेटा थोड़ा सा मिसिंग है। What is the ratio of number of students who have passed from zone K in the year 2017, यहाँ पे ऐड करना है आपको, compare to that in 2018। Question को थोड़ा सा भी तो, तोड़ मरोड़ देंगे तो पहले आपको यहाँ पे 2017 को यहाँ पे इंसर्ट करना है। प्लीज़ डेटा थोड़ा सा मिसिंग था क्वेश्चन के अंदर, तो यहाँ पे देखना है क्वेश्चन क्या पूछा है, रेशो निकालना है। किस चीज़ का रेशो निकालना है सर? नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो कि पास हो गए। क्वेश्चन को थोड़ा सा तोड़िए, रेशो निकालना है नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो कि पास हो चुके हैं फ्रॉम जोन के। जोन के के अंदर कितने बच्चे पास हो गए हैं इन ईयर 2017 और 2018, मतलब क्या जोन के के अंदर, के जोन, सॉरी के जोन, के जोन 2017 डिवाइडेड बाय के जोन 2018। इसका हमें क्या निकालना है सर? बेसिकली रेशो निकालना है जितने भी स्टूडेंट्स पास हो गए। 2017 का डेटा देखेंगे, 2017 का डेटा अगर देखेंगे, के जोन को टारगेट करना है यहाँ पे, तो यहाँ पे जितने भी पास हुए वाले बच्चे अगेन उन, उनको टारगेट करना है। तो पास कितने हुए हैं 2017 के अंदर? 360 बच्चे पास हो गए, ठीक है।
और 2018 के अंदर 2018 के अंदर अगेन के जोन को टारगेट करना है, के जोन के अंदर पास बच्चों को टारगेट करना है, तो 504 बच्चे जो है यहाँ पे पास हो गए। सो 360 डिवाइडेड बाय 504 जो है आपका यहाँ पे इसका रेशो निकालना है आपको, ठीक है। ठीक है, सिंपली 8 और 9 से डिवाइड करके देखना तो इसका जो रेशो चला जाएगा वो फाइव टू सेवन में चला जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर इस तरीके से आपको सॉल्व करना है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी जो यहाँ पे करेक्ट जाएगा, ठीक है। 8 और 9 से डिवाइड करके देखिएगा, यहाँ पे फाइव बाई सेवन आपका जो है रेशो आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से ये था question number 4। Question number 5 once again आपको ये होमवर्क के तौर पे मैं दे दूंगी। The total number of students who have not whom who have passed from zone M in all the 6 years taken together, approximately what percent of the total number of students who have appeared from zone M in all the 6 years together. अभी इस टाइप का क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी 2 लेक्चर्स में छुड़ाया है, ठीक है। आपको उस, उसका tips भी दे रखा है किस तरीके से छुड़ाना है, बट उससे, उसके पहले क्वेश्चन को तोड़ मरोड़ दीजिएगा थोड़ा सा और क्वेश्चन को डिवाइड करके अच्छे से पढ़ना है और फिर सॉल्व करना है, ठीक है। ऑप्शन है 56%, 58%, 60% एंड 64%।
उसी के साथ साथ लेक्चर को एंड करने से पहले यहाँ पे पेपर 2 स्टडी
मटेरियल के अंदर आपको full syllabus notes and MCQs provide किए जा रहे हैं, ठीक है। ग्लोबल ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के द्वारा आपको पेपर 2 का एक स्टडी मटेरियल जो है हम कंपाइल्ड कोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसके अंदर आपको सिर्फ नोट्स और MCQs मिलेंगे। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा ये आपको एग्जाम के लिए, क्योंकि यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs और हाईली एक्सपेक्टेड MCQs रहेंगे। नोट्स काफ़ी ज़्यादा जो है एग्जाम रेलेवेंट यहाँ पे बनाए गए हैं। तो अगर आपका पेपर 2 का सब्जेक्ट जो नीचे दिए हुए सब्जेक्ट में से एक है तो आप इस पर्टिकुलर, अ, कंपाइलेशन को एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। तो management, economics, computer science, commerce, history, sociology, Hindi, public administration, environmental studies, law, English literature, physical education, geography, political science, social work, education, library science, philosophy, Marathi और इलेक्ट्रॉनिक साइंस, इनमें से सब्जेक्ट में से अगर आपका पेपर 2 का कोई भी सब्जेक्ट होगा तो आप इस पर्टिकुलर कंपाइलेशन को एनरोल कर सकते हैं। इसकी ओरिजिनल फीस है 1600 रुपीज़, बट इसके ऊपर फिलहाल 20% ऑफर चल रहा है, इसलिए आपको मिलेगा 1280 रुपीज़ में ओनली। तो अगर आपको कोर्स को एनरोल करना है, दिए हुए व्हाट्सएप नंबर के ऊपर कांटेक्ट करके कोर्स को एनरोल कीजिएगा, कंपाइलेशन को एनरोल कीजिएगा। तो आज के लेक्चर के लिए इतना ही था। Thank you for watching the video. Please video अगर पसंद आ रहा है तो ज़रूर हिट द लाइक बटन, उसी के साथ साथ मैक्सिमम स्टूडेंट्स को शेयर कीजिएगा। चैनल को अगर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। So thank you for watching the video. Have a great day everyone. Bye.